अगर एक ट्राइंगल के तीनों मीडियन आपस में इंटरसेट करेंगे जिस पॉइंट पर मिलते हैं उस पॉइंट को क्या बोलते हैं बेसिक अंड़सेंडेंड के लिए एक ट्राइंगर लाइए और यह जो नीची ऑली साइड इसका मिड्वाइन से यहां से लाइन आपको मिल जाएगी तो इसका मतलब क्या है इंडरेटली अगर हम बोले तो जहां पर यह तीनों मीडियन इंटरसेट करें हैं वो यह वाला पॉइंट है क्या नाम है इस पॉइंट का जब तीनों मीडियन इंटरसेट करते हैं इस पॉइंट को बोलते हैं दोस्तों सेंट्रॉइट तो कौन सा option correct है यहाँ पर option number d का correct answer हो जाता है यही इसका solution लिख लेते हैं क्या है option number d का correct answer है और याद करने के लिए भी बता दू कैसे याद करेंगे इसको देखिए याद करने का भी तरीका बतायता हूँ आपको देखिए अगर आप median शब्र देखते हैं median शब्र देखते हैं इसमें देखिए d आता है यहाँ पर centroid देखते हैं तो इसमें भी d आता है तो अगर दू क्या बोल सकते हैं centroid किसे link रखता है centroid median से link रखता है ठीक है देखिए यहाँ पर और किसी शब्र में देखिए d नहीं आता उन-center में भी नहीं आता सिर्फ centroid में आता है ये मैंने आपको इसको याद रखने का तरीका भी बता दिया तो कैसे याद रखेंगे दिखिए जहाँ पर D है Centroid का D है वहीं पर median should में भी D आता है इस थरह से हम इसको याद भी दोस्तो रख सकते है